हेलो दोस्तों, मैं हूँ Shiuly और मेरी किचन में आप सबका स्वागत है। आज मैं आपको दो तरह का हीटर दिखाऊंगी। हीटर मतलब cooking heater, जिससे हम खाना बना सकते हैं। एक है G coil heater, G coil hot plate कहते हैं उसको, और दूसरा है नॉर्मल जो स्प्रिंग कॉइल हीटर। जो जी कॉइल हीटर वो नॉर्मली स्टील का या लोहे का बना होता है, और जो स्प्रिंग कॉइल हीटर है वो स्प्रिंग सिर्फ मेटल का बना होता है, और जो चूल्हा है वो मिट्टी का या तो सीमेंट का बना होता है। तो मैं आपको दिखाने वाली हूँ कि किस में क्या फायदा है और किस में क्या नुकसान है, किसको किस तरह से यूज करना है, कौन सा हीटर यूज करने के लिए आपको किस तरह का सेफ्टी प्रिकॉशन लेना चाहिए, दोनों तरह का हीटर अगर खराब हो जाता है तो इंस्टेंटली आप घर पर किस तरह से उसको रिपेयर कर सकते हैं, दोनों के दोनों हीटर का मैं आपको दिखाने वाली हूँ। और करंट के बारे में भी बताऊंगी कि आ, कौन सा हीटर यूज करने से किस तरह से करंट से बचना चाहिए, मतलब करंट आता है कि नहीं आता है, क्या करने से आता है, क्या करने से नहीं आता है, और किस तरह से आपको सेफ रहना है, ये सारी बातें मैं आपको बताऊंगी। फिर आप खुद ही डिसाइड कर सकते हैं कि कौन सा बजट में आपको कौन सा हीटर यूज करना चाहिए और किस तरह से आपको सेफ रहना चाहिए, किस तरह से आपको खुद को सेफ रखना चाहिए। ठीक है, तो चलिए हम दोनों तरह के हीटर देख लेते हैं और सारी बातें जान लेते हैं।
सो, दोस्तों ये है मेरे दोनों हीटर। ये है स्प्रिंग वाला हीटर जो बिल्कुल सिंपल है और इसका वीडियो भी मैंने पहले बनाया है किस तरह से इसको कनेक्ट करना होता है। तो उस टाइम मैंने ये पिन नहीं लगाया था, तो अभी मैंने पिन लगा लिया है, ये देखिए। लेकिन इसका मैंने अर्थिंग का पिन नहीं लगाया, मतलब अर्थिंग का तार कनेक्ट नहीं किया है। आप अगर ऑनलाइन से खरीदेंगे तो अर्थिंग तार कनेक्शन के साथ ही आपको मिल जाएगा। तो चलिए दोनों हीटर के पिन हम लगा लेते हैं। तो पहले ध्यान दीजिए बोर्ड पर, ये जो बोर्ड है ये 15 एम्पेयर का बोर्ड है जो कि एसी या फ्रिज के लिए आता है, हेवी वाला बोर्ड। यही वाला बोर्ड आपको चाहिए क्योंकि हमारा जो हीटर है इसका वाटेज काफ़ी ज़्यादा है, इसलिए नॉर्मल लाइट फैन के सॉकेट में अगर आप लगाएंगे तो हो सकता है कि बोर्ड जल सकता है, इसीलिए रिस्क नहीं लेना है, आपको हैवी बोर्ड ही यूज़ करना है। तो यह है जी कॉइल हीटर का पिन, और दूसरी तरफ मैंने जो नॉर्मल हीटर, जो सिंपल स्प्रिंग कॉइल हीटर, उसका जो पिन लगाया है वो भी मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, इसको भी मैंने लगाया है वही हैवी बोर्ड में। ये देखिए, पिन देखकर आप समझ सकते हैं। दरअसल ये मेरे पुराने इंडक्शन का पिन है जो मैंने निकाल कर रखा था और इसमें मैंने जोड़ दिया है। तो चलिए ये बोर्ड का तो मैंने बता दिया है, अभी दोनों के दोनों बोर्ड को हम चालू कर देते हैं ताकि दोनों हीटर हमारा चालू हो जाए। तो देखिए दोस्तों, दोनों हीटर के स्विच मैं चालू कर देती हूँ। जो सिंपल हीटर है वो बिल्कुल झट से लाल हो जाता है और ये अभी मीडियम पर है, इसको मैं फुल हीट पर करती हूँ। तो देखिए दोस्तों, चालू करने के संग संग आप देख सकते हैं कि ये बिल्कुल लाल हो चुका है, मतलब कि इसको लाल होने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है और इसको लाल होने में लगभग दो से तीन मिनट लग जाता है। ये धीरे धीरे लाल होता है, ठीक है। दोनों के दोनों हीटर मैंने बिल्कुल एक साथ चालू किया है। अभी देखिए इसका स्टैंड इस तरह से रखना है ताकि हम बर्तन रख सके। इसके स्टैंड पर हमें बर्तन रखना है और इसके कॉयल पर डायरेक्टली हम बर्तन को रख सकते हैं, कुछ प्रॉब्लम नहीं होता है। तो देखिए मैं आपको बर्तन रख कर भी दिखाती हूँ।
तो ये देखिए, ये नॉर्मल सिंपल सा गोल सा एक कढ़ाई है। तो ये हम इसके ऊपर रख सकते हैं ताकि इसका कॉयल टच ना हो, इसीलिए स्टैंड पर रखना है और इसके ऊपर नॉर्मली रख सकते हैं, इसके ऊपर कोई स्टैंड की ज़रूरत नहीं है। तो दोनों के दोनों हीटर के लिए हम नॉर्मल सिंपल बर्तन यूज़ कर सकते हैं, इंडक्शन के जैसे अलग से कोई बर्तन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। और इसमें कोई करंट भी नहीं लगता है। इसके अर्थिंग का कनेक्शन बिल्कुल प्रॉपर करना है तो बिल्कुल भी करंट नहीं आता है, कोई भी डरने वाली बात नहीं है। ये हीटर अभी चालू है और मैं देखिए बिल्कुल हाथ से टच कर सकती हूँ, बिल्कुल भी करंट नहीं लगता है। इसके बारे में मैंने एक डिटेल वीडियो भी बनाई है जिसमें मैंने टेस्टर से चेक करके भी दिखाया है, आप चाहे तो उस वीडियो को चेक कर सकते हैं। और देखिए ये जो हीटर है ये बिल्कुल लाल है, संग संग लाल हो गया था। और ये दूसरा जो हीटर है ये देखिए अभी मैं बात कर रही हूँ, लगभग दो तीन मिनट हो चुके हैं, अभी ये लाल हो रहा है, मतलब कि इतनी देर लेता है। मैंने स्पीड बढ़ाया नहीं है, बस ऐसे ही बात कर रही थी। तो आप समझ सकते हैं कि कितना टाइम, मतलब दो से तीन मिनट लगता है ये फुल हीट में आने के लिए। दोनों हीटर को मैं एक साथ बंद करती हूँ। देखिए स्प्रिंग कॉयल हीटर तुरंत ही डार्क हो जाता है और जी कॉयल को ठंडा होने में दो से तीन मिनट का समय लगता है। जैसे कि चालू होने में दो तीन मिनट समय लगता है, वैसे ही बंद होने के लिए, मतलब ठंडा होने के लिए भी इसको दो से तीन मिनट का समय लगता है। अब देखिए स्प्रिंग कॉयल हीटर को कोई रेगुलेटर नहीं है, मतलब कि कम ज़्यादा नहीं कर सकते हीट को। लेकिन जी कॉयल का एक रेगुलेटर है जो अभी तीन पर चालू है, मतलब कि फुल हीट पर चालू है। अभी मैंने चालू किया है फिर से, तो अभी इसको मैं दो पर करूंगी। दो पर करूंगी तो देखिए अभी मैं स्पीड बढ़ाकर आपको दिखाती हूँ। ये है रोटेटिंग स्विच, इसको घुमा घुमाकर तीन आंकड़े हैं, तीन आंकड़े पर हमें मीडियम, लो और हाई हीट करना आता है। तो अभी मैं मीडियम कर रही हूँ, देखिए मैं भी स्पीड बढ़ाकर दिखा रही हूँ आपको। तो ये देखिए बीच वाला कॉयल, ये तीन कॉयल जलते हैं। अभी मैं लो करूंगी तो बिल्कुल भी लाल नहीं रहेगा, हल्का सा लाल रहेगा कि अभी लाइट में दिखेगा नहीं। यानी कि स्प्रिंग कॉयल के हीट को हम कम ज़्यादा नहीं कर सकते हैं, लेकिन जी कॉयल के हीट को हम कम ज़्यादा कर सकते हैं। और करंट के बारे में मेरा कहना यह है, जो सिंपल हीटर है उससे थोड़ा सा सावधान रहना चाहिए। उसके कॉयल को कभी भी टच नहीं करना चाहिए, कभी भी चम्मच से या किसी तरह से अगर टच हो गया तो करंट लगेगा। और इसको टच हो गया तो कोई बात नहीं है, मतलब इसके ऊपर डायरेक्टली हमें बर्तन को रखना है और बर्तन को टच करें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिल्कुल भी करंट नहीं लगता है। इन दोनों में यही फ़र्क है। लेकिन अगर आप ऑनलाइन से ख़रीद रहे हैं ये जो सिंपल हीटर, तो उसमें भी आपको करंट नहीं लगेगा, क्योंकि उसका जो अर्थिंग कनेक्शन पिन के साथ जुड़ा हुआ होता है। बस आपके घर में अर्थिंग कनेक्शन प्रॉपर होना चाहिए, तो डरने वाली कोई बात नहीं है। और जी कॉयल हीटर पर आप बहुत देर तक खाना बना सकते हैं, मतलब कि आप तीन से साढ़े तीन घंटे तक लगातार खाना बना सकते हैं। लेकिन सिंपल कॉयल हीटर पर आप एक घंटे से ज़्यादा खाना नहीं बना सकते हैं। एक घंटे से ज़्यादा अगर बनाना हो तो आपको बंद करना पड़ेगा, फिर ठंडा करके फिर से चालू करना पड़ेगा। और जी कॉयल पर अगर आप तीन घंटे से ज़्यादा खाना बना रहे हैं तो वही सेम प्रोसेस यहाँ पर भी अप्लाई करना है, ठंडा करके फिर से चालू करना है। और देखिए जी कॉयल को महीने में एक से दो बार आपको टाइट करना पड़ता है। देखिए इसके उल्टा साइड में स्क्रू है, ये स्क्रू अगर ढीला रहता है तो कॉयल भी ढीला रहता है, इसीलिए स्क्रू को कभी-कभी टाइट करना पड़ता है। ये स्क्रू टाइट होगा तो कॉयल भी टाइट रहेगा और जब खाना बनाएंगे तो कॉयल हिलेगा नहीं बर्तन के हिलने के साथ साथ, और अंदर का जो वायर कनेक्शन है वो भी बिल्कुल भी टूटेगा नहीं। आपका हीटर जो है लॉन्ग लास्टिंग होगा। दो तरह के जी कॉयल हीटर बाहर से अंदर से किस तरह से साफ करना होता है, कैसे टाइट करना होता है, इसके बारे में डिटेल एक वीडियो है, आप चाहे तो उसको चेक कर सकते हैं। मैं ऊपर आई बटन में लिंक दे रही हूँ, आप चाहे तो वहां जाकर विजिट करिए। और ये है तार, ये टेफ्लॉन का तार है। जी कॉयल हीटर के अंदर इसी तार का कनेक्शन है। ये टेफ्लॉन का तार है, ये फायर प्रूफ हीट प्रूफ होता है, आग में जलता नहीं। यहाँ पर बिल्कुल इस जगह पर इस तार का कनेक्शन है, तो वहां से कभी-कभी हो सकता है कि ये कॉयल हिलने के वजह से ये तार टूट सकता है, तो इसके लिए मैंने ये तार मंगवा कर रखा है अमेज़न से। एक मीटर तार दो सौ रुपये में मिला है, बिल्कुल थोड़ा सा लगता है, मतलब कि दो इंच जितना लगता है। तो ये मैंने खरीद कर रख दिया है, अगर कभी प्रॉब्लम होता है तो मैं लगा लेती हूँ। इस हीटर को तो लगा नहीं है, इसके पुराने जो हीटर है उसको लगा था एक बार के लिए। और ये जो रेगुलेटर है, मतलब कि रोटेटिंग स्विच है, ये भी टूट सकता है, ये भी अलग से मिल जाता है मार्केट में, सौ डेढ़ सौ रुपये में मिल जाता है। और इसमें कोई रोटेटिंग स्विच नहीं है और कोई कम ज़्यादा करने के लिए कोई सीन नहीं है, बिल्कुल डायरेक्टली आपको स्विच ऑन करना है और स्विच ऑफ करना है। तो कभी इसका कॉयल टच नहीं करना है, यही सावधानी आपको बरतनी है। और ये है सीमेंट का चूल्हा, आप चाहे तो इसके साइड से कोई कॉटन की रस्सी से बांध सकते हैं ताकि ये फटे ना। और अगर आपको ऑनलाइन से ख़रीदना है नॉर्मल सिंपल जो स्प्रिंग कॉयल हीटर, इसके लिए भी लिंक दे दूंगी, और जो जी कॉयल हीटर है इसके लिए भी कुछ ट्रस्टेड ब्रांड्स के मैं लिंक दे दूंगी, आप चाहे तो वहां से जाकर परचेज कर सकते हैं। मेरे ख्याल से सावधानी से यूज़ करें तो दोनों के दोनों हीटर ही अच्छे हैं, कोई भी बुरे नहीं हैं, और गैस के हिसाब से तो बहुत ही अच्छे हैं। मैं नॉर्मली घर पर जी कॉयल पर ही खाना बनाती हूँ, वीडियोज़ भी सारे के सारे मेरे जी कॉयल पर ही है। और जो सिंपल कॉयल हीटर है ये मैंने हॉस्टल में यूज़ किया था जब हॉस्टल में रहती थी तब, तो वो भी अच्छा है और ये भी अच्छा है। आपको खुद सोचना है कि आपका बजट कितना है, उसके हिसाब से आपको लेना है। सिंपल कॉयल हीटर जो है वो मेरा 1500 वाट का है और जो जी कॉयल हीटर है ये 2000 वाट का है।
सो दोस्तों, उम्मीद है कि आपको सारी बातें समझ आ गई होगी। और फिर भी अगर कोई भी डाउट है, कोई भी शक है, कुछ भी अगर सवाल है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। मुझे जितना पता है मैं उतना आपको जवाब देने की कोशिश करूंगी। और वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा और प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज के लिए यहाँ तक ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए सेफ रहे, स्वस्थ रहे।